बालक ये जो क्वेश्चन तुम्हें अभी स्क्रीन पर दिख रहा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जामिनेशन से पहले इस क्वेश्चन को जरूर एक बार सॉल्व करके ही जाना। क्वेश्चन में ये बोला गया था बालक कि prove that opposite side of a quadrilateral circumscribing a circle subtend supplementary angle at the centre of the circle. Circumscribing जो है ना बालक, इसका मतलब ये है कि यहाँ जो क्वाड्रिलेटरल है इसका चारों साइड, ये जो ए बी सी डी वाला क्वाड्रिलेटरल है इसका चारों साइड सर्कल पर टेंजेंट है, या सर्कल को बोल सकते हो टच कर रहा है, टच कर रहा है ना। जैसे एक क्वाड्रिलेटरल का या एक Triangle का जितना भी साइड है, Triangle का तीनों साइड और क्वाड्रिलेटरल का चारों साइड अगर सर्कल पर टेंजेंट बन जाए तो बोला जाएगा कि वो जो Triangle है, वो जो क्वाड्रिलेटरल है, वो सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है। तो इस तरीके से ये फिगर दिया हुआ है और तुमसे बोला गया है कि अपोजिट साइड जो होगा, अपोजिट साइड जो होगा बालक क्वाड्रिलेटरल का, है ना, अपोजिट साइड जो क्वाड्रिलेटरल होगा, जैसे ए बी का अपोजिट डी सी हो गया, तो ये जो अपोजिट साइड है ना सेंटर पर सप्लीमेंट्री एंगल बना रहा है, है ना, ये साइड और ये साइड मिल करके ये जो सेंटर पर दो एंगल बना रहा है, जैसे ए बी सेंटर पर कौन एंगल बना रहा है बालक, ए ओ बी, और डी सी सेंटर पर कौन एंगल बना रहा है, डी ओ सी। ये दोनों एंगल का सम 180 होगा, मतलब सप्लीमेंट्री होगा। ये बात तुमको प्रूफ करना है, है ना, ये बात तुमको प्रूफ करना है। तो यार हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, टू प्रूफ में हम लोग लिख सकते हैं बालक कि we have to proof angle D O C, angle D O C plus, देखो D O C plus angle A O B, है ना, A O B is equal to 180 degree. Video को रोक लो एक बार, खुद का लॉजिक लगाओ, खुद से सोचो और तभी इसका सॉल्यूशन देखना, है ना। प्रूफ में चलते हैं बालक, है ना, हम लोग यहाँ प्रूफ में चलते हैं। प्रूफ के लिए यहाँ पर बालक हम लोग एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन ये कर सकते हैं बालक, देखो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, है ना, यहाँ से अगर इस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को बालक हम लोग ज्वाइन कर दें, है ना, तो जाहिर सी बात है इस यहाँ से बालक इस सेंटर से पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को इस तरीके से अगर ज्वाइन कर दे तो जाहिर सी बात है ये वाला एंगल 90 डिग्री हो गया, है ना। सेंटर से पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को मिलाने वाले मिलाना मिलाने वाला जो लाइन है बालक वो परपेंडिकुलर होता है। उसी तरीके से यहाँ देखो इस सेंटर से यहाँ पर अगर ज्वाइन कर लिया जाए तो ये भी 90 डिग्री हो गया। इसको भी ज्वाइन कर लिया जाए बालक, है ना, इसको भी इस तरीके से हम लोग ज्वाइन कर लेते हैं। बात क्लियर है। थोड़ा इसको नेमिंग भी कर लिया जाए। इसको हम बोल देते हैं बालक, देखो डी तक तो है ना, इसको हम ई बोल देते हैं, इसको हम एफ बोल देते हैं, इसको हम लोग जी बोल देते हैं और इसको हम लोग एच बोल देते हैं। बात क्लियर है, है ना। एंगल्स को नेमिंग भी कर लिया जाए। यहाँ पर लेट किया जाए वाला कि ये वाला एंगल एंगल वन है, ये वाला एंगल टू है, ये वाला एंगल थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है और ये एट है, है ना। हम लोगों को D O C plus A O B का वैल्यू 180 डिग्री प्रूफ करना है।
अब देखो हम ये बोल रहे थे कि अब प्रूफ में चला जाए, हम लोगों के पास यहाँ पर दो Triangle है, ये वाला तो पहली बात 90 डिग्री है, ये वाला भी बालक 90 डिग्री है, ये दोनों एंगल 90 डिग्री है। क्यों है 90 डिग्री, बात तो क्लियर होगा। हम लोग यहाँ पर दो Triangle में अगर चले, in triangle, in triangle D O E है ना, डी ओ ई में चलते हैं, एंड Triangle इसके जस्ट बगल वाला डी ओ एफ में चलते हैं बालक, डी ओ एफ में चलते हैं। दो Triangle में अगर हम लोग चले, ये दोनों बालक कॉन्ग्रुएंट है। कैसे कॉन्ग्रुएंट है, ध्यान से सुनना। एक तो बात है यहाँ पे, एक बात है बालक 90 डिग्री वाला angle E is equal to angle F है ना, दोनों Triangle में ये वाला एंगल बालक 90 डिग्री हो गया। दूसरी बात है कि इसका ओडी जो है बालक ये कॉमन है, है ना, OD is equal to OD लिख सकते हो, ये कॉमन है, है ना। यहाँ लिख सकते हो बालक each equal to 90 degree, each equal to 90 degree, और यहाँ लिख सकते हो कॉमन। बढ़िया से लिखोगे एग्जामिनेशन में, प्रॉपरली लिखोगे, फुल मार्क्स अगर तुम्हें लाना है तो। बात क्लियर है ना। उसके बाद एक और बात हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि यार जो यहाँ डी है ना, डी ये वाला जो डी है ये बालक डी एफ के बराबर होगा, डी एफ के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि डी एक एक्सटर्नल पॉइंट है और इस पॉइंट से Circle पर जो दो टेंजेंट ड्रॉ होगा बालक, ये दोनों का लेंथ हमेशा इक्वल होगा, है ना। तो रीजन में यहाँ पर क्या लिखोगे, रीजन में बालक क्या लिखोगे, लिखोगे tangent, tangents drawn from, drawn from same external point, from same external point. अरे बात समझ में आ रहा है क्या? इस तरीके से लिख लोगे तो यार ये जो दोनों Triangle तुम अभी देखे, ये दोनों हम लोगों का कॉन्ग्रुएंट हो गया, है ना। तो कॉन्ग्रुएंसी लिखते समय थोड़ा इसे तरीके से लिखेंगे। पहला Triangle अपने मन से लिख लेंगे कि ये जो डी ओ ई Triangle है ये कॉन्ग्रुएंट होगा, और दूसरा तरीका, दूसरा जो Triangle है उसे थोड़ा सोच समझ के लिखेंगे। जैसे ई एफ के बराबर है, है ना, तो ई के प्लेस पर एफ, लास्ट में हम लोग एफ लिख लेंगे। उसके बाद है कि बालक यहाँ पर ओ डी जो है ओ डी के बराबर था, है ना, ओ डी जो है बालक ये ओ डी के बराबर था, तो यहाँ पर ओ डी है, यहाँ पर अगर हम डी ओ लिख लें तो बात ठीक है क्या? अगर हम लोग डी ओ लिख ले तो बालक देखो तो बात ठीक है क्या, ओ डी जो है ओ डी के बराबर था, अच्छा डी डी एफ के बराबर था, तो यहाँ देखो डी गैप करके डी एफ भी गैप करके, है ना। तो यहाँ से हम लोग इस Triangle को इस तरीके से कॉन्ग्रुएंसी लिख सकते हैं। कॉन्ग्रुएंसी लिखने तो तुम्हें आता ही होगा। रीजन ब्रैकेट में क्या डालेंगे, किस कॉन्ग्रुएंसी से बालक, देखो राइट एंगल था, हाइपोटेनस था और कोई भी एक साइड था, यानी कि आर एच एस कॉन्ग्रुएंसी से हम लोग इसे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिए। बात क्लियर होगा यहाँ तक।
जैसे ही ये बालक दोनों Triangle कॉन्ग्रुएंट हुआ, हम लोगों को एक बात यहाँ से मिला कि यार ये जो ओ एंगल है ना, ये ओ के बराबर हो गया, क्योंकि यहाँ भी ओ बीच में है, है ना, यहाँ भी ओ बीच में है और यहाँ भी ओ बीच में है, मतलब कि ओ एंगल ओ के बराबर है। यानी हम लोग लिख सकते हैं कि एंगल सेवन जो है इस फिगर में एंगल एट के बराबर हो जाएगा बाई सीपीसीटी। बात क्लियर है ना? सीपीसीटी से हम लोग बोल सकते हैं कि सेवन एंगल जो है यहाँ पे ये एट के बराबर हो जाएगा। लिख सकते हैं ना बालक, यहाँ तक क्लियर होगा। अब एक बात बताओ कि इसी तरीके से, इसी तरीके से अगर हम लोग चाहें तो यहाँ ये भी प्रूफ कर सकते हैं कि वन जो है टू के बराबर होगा इन दोनों Triangle को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके। देखो यहाँ भी तो 90 डिग्री बन रहा है, यहाँ भी 90 डिग्री बन रहा है, तो ये दोनों Triangle कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। कॉन्ग्रुएंट सिमिलरली होगा, इसी तरीके से होगा। उसी तरीके से ये दोनों Triangle कॉन्ग्रुएंट तो थ्री फोर के बराबर और ये दोनों कॉन्ग्रुएंट तो फाइव सिक्स के बराबर। बात क्लियर है ना? तो हम लोगों को सबको कॉन्ग्रुएंट करने का जरूरत नहीं है। बहुत बच्चे डाउट में रहते हैं कि सबको कॉन्ग्रुएंट करें क्या, नहीं बालक, एक को प्रॉपरली कॉन्ग्रुएंट कर दो और बाकी को सिमिलरली में लिख दो, है ना। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि सिमिलरली वी कैन प्रूफ, है ना, सिमिलरली वी कैन प्रूफ, हम लोग यहाँ पर प्रूफ कर सकते हैं, है ना, वी कैन प्रूफ एंगल वन जो है ये टू के बराबर हो जाएगा, एंगल वन जो है बालक ये टू के बराबर हो जाएगा, एंगल थ्री जो है ये फोर के बराबर हो जाएगा, एंगल थ्री जो है फोर के बराबर, और एंगल फाइव जो है ये सिक्स के बराबर हो जाएगा, फाइव जो है बालक ये सिक्स के बराबर हो जाएगा। बात क्लियर है? बहुत आसान है, बस थोड़ा सा और देख लो यहाँ पे, यहाँ पर बनाते हैं बालक, थोड़ा सा बस देख लो, बहुत ईजी है। हमको एक बात बताओ तुम कि एंगल वन से लेकर के एट तक ये सारे छोटे छोटे एंगल को अगर हम लोग ऐड कर लेंगे तो उसका सम कितना आएगा, 360 डिग्री आएगा, है ना। तो हम लोग लिख सकते हैं angle one plus angle two plus angle three plus angle four plus angle five plus angle six plus angle seven plus angle plus angle eight is equal to 360 degree, है ना, 360 डिग्री। बात क्लियर है ना बालक, बढ़िया से दिख रहा है ना। अब देखो यहाँ पे हम लोगों को प्रूफ करना है D O E is equal to A O B, ये बात हम लोगों को प्रूफ करना था, यही लिखे थे ना, देखो ध्यान से, डी ओ, डी ओ सी लिखे थे, डी ओ सी और ए ओ बी का सम 180। तुम एक बात बताओ कि डी ओ सी के लिए, डी ओ सी के लिए, और इसको नीचे करते हैं बालक, देखो डी ओ सी के लिए हम लोगों को एट और वन से मतलब है, है ना, यहाँ लिख लेते हैं हम लोगों को मतलब है बालक एट और वन से, एट एंगल और वन एंगल से, और यहाँ पर ए ओ बी में हम लोगों को मतलब है फाइव एंगल और फोर एंगल से, फाइव और फोर से मतलब है, फिफ्थ और फोर्थ एंगल से, है ना। हम लोग क्या करें यहाँ पे कि ये जो अभी हम लिखे ना बालक, देखो ये जो लिखे ना एट वन फाइव फोर, इसको रखते हैं और बाकी को एलिमिनेट कर देते हैं, हटा देते हैं। कैसे हटाएंगे देखो, जैसे देखो हमको बालक फाइव रखना है, हमको एट रखना है, वन रखना है, फोर रखना है। देखो यहाँ पर वन को रखना है, हम एक बात बता रहे हैं कि वन और टू आपस में बराबर है, तो टू के प्लेस पर अगर हम वन रख दे तो क्या दिक्कत है, बताओ वन और टू आपस में बराबर है तो हम टू के प्लेस पर अगर वन लिख दें तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा करने से हमारा टू जो है वो एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि हमको प्रूफ जो हम लिखे हैं प्रूफ करने के लिए उसमें टू कहीं नहीं आ रहा है। बात क्लियर है ना? तो हम टू के प्लेस पर वन रख दिए, क्यों रख दिए? क्योंकि ये दोनों इक्वल है तो रख ही सकते हैं। उसी तरीके से देखो अपने को फोर से मतलब है तो थ्री के प्लेस पर हम लोग थ्री के प्लेस पर फोर लिख सकते हैं क्योंकि ये दोनों बराबर है। तो यहाँ हम लोग लिख लेंगे एंगल फोर प्लस एंगल फोर। उसी तरीके से है ना, उसी तरीके से हमको फाइव से मतलब है तो सिक्स को हम लोग लिख लेंगे एंगल फाइव प्लस एंगल फाइव, है ना, सिक्स के प्लेस पर फाइव क्योंकि ये दोनों भी इक्वल था। उसी तरीके से बालक यहाँ पर हम लोग एंगल एट प्लस एंगल एट लिख लेंगे, सेवन को एट लिख देंगे क्योंकि ये दोनों बराबर है, यहाँ पर प्रूव्ड है। Is equal to three sixty degree, is equal to बालक थ्री सिक्सटी डिग्री। बात क्लियर है? यहाँ से देखो two angle one plus two angle four है ना, plus two angle five plus two angle eight is equal to three sixty degree. यहाँ पर बालक टोटल फोर टर्म्स है, चारों में दो है तो दो को हम लोग कॉमन ले लेंगे। यहाँ से अगर हम टू कॉमन ले लेना बचवा तो one plus angle two plus angle, sorry angle four है ना यहाँ पे, अरे हटो हो, यहाँ पे बालक एंगल फोर है, है ना, यहाँ पे एंगल फोर है तो टू एंगल वन और यहाँ पर बालक फोर, यहाँ पर four plus five plus eight is equal to three sixty. ये वाला जो टू है इधर मल्टीप्लीकेशन में उधर गया तो डिवाइड में कैंसिल कर देगा, तो ये बालक इसको वन एटी को वन थ्री सिक्सटी को वन एटी बार में कैंसिल कर देगा क्योंकि ये टू है उधर जाकर के उसको हाफ कर देगा। हम ये बोल रहे थे कि वन प्लस फोर को तुम क्या लिख सकते हो, one plus four, one plus four को तो हम लोग जो प्रूफ करना उसके फॉर्म में नहीं लिख पाएंगे, लेकिन हम ये बोल रहे थे कि वन और एट को देखो इन दोनों को एक साथ हम लोग लिख लेते हैं, वन प्लस एट और फोर प्लस फाइव को बालक हम एक साथ लिख लेते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं ना। अब बताओ कि वन प्लस एट को क्या लिख सकते हो, वन प्लस एट को बालक हम लोग लिख सकते हैं एंगल डी ओ सी, और फोर प्लस फाइव को क्या लिख सकते हो, एंगल ए ओ बी। बात समझ गए ना? तो यार ये दोनों एंगल का सम जो है वो आ गया 180 डिग्री, और 180 डिग्री मतलब क्या कि सप्लीमेंट्री एंगल है ये, है ना। क्या है बालक, ये सप्लीमेंट्री एंगल है। यानी कि यहाँ से एक बात प्रूफ हो जाता है कि किसी भी क्वाड्रिलेटरल का अपोजिट एंगल जो है बालक वो सेंटर पर सप्लीमेंट्री एंगल सबटेंड करेगा अगर वो एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब करता है। इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी बन सकता है एंगल फाइंडिंग से रिलेटेड, है ना, एंगल फाइंडिंग से रिलेटेड कि इसमें से कुछ एंगल तुमको दे देगा और कुछ एंगल तुमसे पूछा जाएगा, तो तुमको ये बात ध्यान रखना होगा कि अगर वो क्वाड्रिलेटरल है और एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है तो उसका अपोजिट साइड जो है हमेशा सेंटर पर 180 डिग्री बनाएगा। मतलब कि जिस तरीके से हम लोग प्रूफ किए, है ना, जिस तरीके से बालक हम लोग प्रूफ किए कि ये एंगल और ये एंगल का सम 180, उसी तरीके से इस एंगल और इस एंगल का भी सम 180 होगा। आई होप बालक ये वीडियो तुम्हारे लिए बेनिफिशियल होगा, है ना। इस टाइप का और भी इंपॉर्टेंट pyq क्वेश्चन देखने के लिए बालक एक बार playlist को जरूर विजिट करो, डिस्क्रिप्शन को चेक करो। pyq करके एक अलग playlist बनाया गया है जिसमें केवल इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बालक अपलोड हो रहा है। और डेली हम लोग रात को बालक 9 बजे से लेकर के, है ना, 9 पीएम से लेकर के nine fifteen P, nine forty five P M तक बालक हम लोग लाइव क्लास कर रहे हैं, जिसमें केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। मिलते हैं बालक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय।